जी आए नू प्यारे विद्यारतियो पंजाब सेट एड्यूकेशन वोट दी एट्थ क्लास दी इंग्लिश दी किताब इंग्लिश रीडर उस दा पोईट्री दा सेक्शन जुड़ है पार्ट फोर पोयम फोर लूसी ग्रे इस दी ट्रांसलेशन ते रीडिंग असी पहले वी लेना है तो नाल दे नाल उननों रिवाइज भी कर लेना है तो नाल उसनों बिना देखे आप अपने तौरते करन्दा भ्यास भी करना है अग्य बदन तो पहले मैं तनू चेतेक रादमा लेट मी रिमाइंड यू कि इसी चैनल दे उत्ते चठ साल के अपने येश्पाल सिं ने वो सारियां सॉल्व किती होई है सारे स्वाला नों करके वीडियो बना के समझाया हुए है तेक एट्थ साइंस दी प्लेलिस्ट है जेदे विच टोड़े साइंस दे चप्टर दे नोट्स दे वोधी जो एक्ससाइज दे जाई है उननों भी सारा हल कीता हुए है तो करिए है तिक अर्थात ठीक दा निशान लगाओ दी कोरेक्ट आंसर जड़े आंसर ठीक ने उना थे ठीक दा निशान लगाओ इनने काटे दी कोई गल नहीं कीती अर्थात जो ठीक नहीं उन्हु उस्तर नहीं शड़ दो सो पहला स्टेटमेंट है पहला कहते हैं Lucy had many friends एकल गलत है शुरू विची पोएम चे लिखे है कि Lucy had no comrade Lucy had no mate ना अधा गोई साथी सी ना अधा गोई दोसी सो इत्या सी ठीक दा निशान नहीं लगाया फिर Lucy's mother was lost in the storm एकल भी गलत है Lucy's mother टे टाउन गई हुई सी गी है ना ते वदे फादर ने क्या सी Lucy नो की लांटन लेके जा ते तुफान समय तो पहला आ गया so it was Lucy who was lost in the storm Lucy's mother was not lost in the storm so एकल भी ठीक नहीं गी Lucy was the only child of her parents एकल बिल्कुल सही गी है शुरू भी ची लिखे है the solitary child Lucy अपने माप्यान दी कल्ली कल्ली बच्ची सी सो सी ठीक दा निशान लगा देता Lucy was an obedient and dutiful child Lucy एक आग्याकार अते जिम्मेवर बच्ची सी एकल बिल्कुल सही है जदो और पिता ने किया कि Lucy you must go to the town with a lantern to guide your mother back home through the stormy night हाना ते पी अपनी माली तू लांटन लेके जा राती अपना तुफान आनवाला है ते लांटन नान ले जा चानन वास ते ताकि तेरी मान वापस का रांच पी तंगी ना होए ते उसी वह लो ने क्या सिगा I will do that gladly dad my father I will do that gladly भी पता जी है चीज मैं बिल्कुल खुशी खुशी करांगी तो वह बिल्कुल ओविडेंट सी अग्यागाल सी ही ते जिमेवर बची सी की ठीक लगा तनिशान many people believe that Lucy is still alive कि लोका ना मनना की Lucy हले भी जीन दा है गाल बिल्कुल से ही है क्योंकि अंतले इस से विच लिखे है कि many people still many people maintain that she is a living child भी अहले भी जीन दी है ठीक है वादा गाना घूंजदा है वो पद्रे अनपद्रे था मादे तुरी जन्दी है सो काफी लोका ना मनना की जीन दी है सो एगल सी थे ठीक लगाता Lucy did not carry any torch or lantern with her एगल कलते ही है वोच लिखे है कि and applied his work and Lucy Lucy gray with lantern in her hand Lucy जड़े लांटन लेके गई सी कि मरे पिता ने कहा से तो लांटन लेके शेर जा तो अपनी मान हो वापस लेके आ ठीक है सो एगल गलत है गी है कि Lucy ने कोई torch लांटन नाड नहीं लेके गई वो लेके गई सी सो एगल गलत है गी है the storm came much later than it was expected जड़ा storm है गया तुफान है वो आस तो बहुत देर बाद आया एगल बिलुकुल गलत है कि उत्तित लिखे है the storm came on before before much earlier पहला आगया so the storm came before not later स्वेगल गलत है कि एसी ठीक दा निशानित नहीं लबाया ठीक है फिरके ने बहुत Lucy's father and mother went to look for her एगल बिलुकुल सही the rest parents they went searching for her far and wide shouting her name so both Lucy's father and mother went to look for her दोन्नों Lucy दे पिता आते माता उन्हों लब्बन वास्ते गए so एगल बिलुकुल सही है गी है जे आसी कवीता नों ठीक तरह पड़या कवीता जै वीडियो सही बनाया नों ठीक तरह सुने आ समझ जाए ते सारे जड़े statement ने इना धे सिबहां अक़िया अपि यह जो केड़ा कथन केड़ी statement ठीक है केड़ी statement गलत है ताहिए नहीं कहते हैं Comprehension, Comprehension नहीं मतले हैं समझ, कि जड़ा paragraph, जड़ा कोई निवंद, जड़ी कोई कहानी, जड़ा कोई essay, जड़ी कोई कवीता तुसी पढ़ी है, वो पढ़के किन्नी समझी है, उस गाल्दा पता सानू Comprehension दे section तो लगदा है, तोड़े किन्ने जवाब जड़ेने Comprehension दे, तुसी ठीक तरह दे पन दे हो, ठीक है, सो ऐसी प्यारे बच्चों, तोड़ा पहला section और उन दूजा section करिए, जच स्वाल जवाब ने, Okay, section 2, किन्ने answer each question briefly, हर एक जवाब दा संखेप देनार जवाब दबो, ब्रीफ मैने संखेप, ब्रीफली मैने संखेप विच, ठीक है, Okay, who was Lucy Gray? Lucy Gray कौन सी? So, Lucy Gray was a lovely girl child, एक बड़ी प्यारी बच्ची सी, with a sweet face, बड़ा प्यारा मन मुहक, चैरा सी, She was the only child of her parents, वो अपने माप्यां दी कली कली बच्ची सी, ठीक है जी? फिर where did she live? ओ किते रिंदी सी? और देख़े देगा है, ते did, do, does देनार हमेशा फस्ट फ़ार मन दी है, ते जदो आसी जवाब दमाँगे, did करके, live दा, lived हो जाएगा, ठीक है? She lived on a wide moor with her parents, वो एक खुले उजाड इलाके विच अपने माप्यां दिनार रिंदी सी, ठीक है? What did the father ask Lucy to do and why? ठीक है? केंदे वो दे पिता ने, Lucy दे पिता ने उन्हों की किया, अथे क्यों? ठीक है? So, did मने, उन्होंते को did हैगा, past tense हैगा, ते did दिना आस्क हैगा है, जो तो जवाब आएगा, असी आस्क दा करता हैंगे, asked, ठीक है? So, असी जवाब दिता है, the father asked Lucy to go to the town with a lantern, lantern लेके ओ शेर जावे, ते वाएदा असी नारी जोड़ दिता है, and why? कदली, to help her mother back home, तांकि मानु कारवापस ल्यान वास्ते मदद कर सके, through the stormy night, तुफानी रात दे विच्चों, तुफानी रात आनवाली सेगी, तुफानी रात वेच, अपनी मा दी मदद करन लेके शेर जावे, ठीक है? So, एजवाब जड़ा, to do, की करन ली क्या, ते क्यों क्या, एस सारा असी विच्ची रलाता, इत्थे तक, ते तू दा जवाब आगया, to do, की करन ली क्या, दी फादर आज लूसी तुफानी रात विच, जो तुफान अना सी, तुफानी रात सी, वो दे विच्चों लंगन अनने क्या की, तु अपनी मान मदद करन ली, शहर विच लांटन लेके जा, ठीक है, क्वश्चन नमबर फॉर, वट शोज दैट लूसी वाद द्यूटिफूल एंड लविंग चाइल्ड, कि देखके सकाल तो पता लगदा है कि लूसी एक बड़ी जिम्मेवार, बलगी, जिम्मेवार अथे प्यारी बच्ची सी, ठीक है, खुश मिजाज बच्ची सी, प्यारी बच्ची सी, वें लूसी जवाद दना है, वें लूसी जवाद दना है, जदो लूसी दे पिता ने उनू क्या, तो गो तो दा टाउं, शैर जान लई, विद अ लांटन, लांटन लेके, लेंप लेके, तो हल्पर मदर बैक हूम, थूदी स्टॉर्मी नाइट, तांकि ओ तुफानी रात विच्चों अपनी माधी मदद कर सके, वापस ल्यान लई, कारान लई, शी सेट देट, शी वुद डू देट ग्लैटली, उनने क्या, कि वो एवला कम, हसे नाल, खुशी-खुशी करेगी, चाह नाल करेगी, उनकी एगल दसदी है, एगल साबित कर दी है, एगल समझांदी है, द्रसदी है कि इट शोज दैट, लूची वाद, इूचीफुवद लूवड वी सी, प्यार ना, उनने हाँ, बिल्कुल बिना कोई स्वाजवाब कीते बिना कोई दलील देते अपने पिता दा कहना मन्या ते क्या कि I would do that gladly यह मैं जो तुसी कह रहे हो यह शहर जाना है लेंप लेके लेंटर लेके मैं एकम खुशी-खुशी करांगी सो इदरो पता लगदा है कि she was a dutiful and loving child why could Lucy not reach the town could, would दे नाड़गी हमेशा first form आधी है will, shall, would, could, should दे नाड़गी हमेशा first form आधी है ठीक है so Lucy could not reach the town Lucy could not reach the town because she got caught in the storm और बच्चों एह चीज एह जड़ा फ्रेजें याद कर लो to get caught, to get caught उन्दा फस जाना she got caught, past tense दीकल लगी है, पूथकाल दीकल लगी, she got caught, वो फस गई, के देच फस गई, in the storm तुफान देवेच फस गई, क्योंकि तुफान समय तो पिलना आ गया, ठीक है ना, मलगी पिता ने कहा सी कि storm ते रती आना है पर वो ते चलुप विखवानी गलत होगी, मौसम बारे अगे पिछे हो जन्दा है, so उन्ने जो जिले गई ते रा विच तुफान समय तो पिलना आ गया, क्वीता ज लिखया है, कि समय तो पिलना आ गया, ते she got caught, she wandered up and down, she climbed many hills, लिखया होते है she got caught in the storm, वो तुफान दे विच फस गई and lost her way, अते अपने रा तो खुझ गई, lost her way मैंने उन्नों रा नहीं दिखया, जले तुफान अंदा है, नहीं रहा है, उन्नों थे सड़कां थे उन्नी नहीं पाड़ी लाकेच, ते पते नहीं केड़े पासे ज़ना है, वो दिशा द अपने रातों खुझ गई, इस करके यो शहर नहीं पुझ सकी, फिर what did the parents do to find Lucy, Lucy दे माप्या ने Lucy नू लबबन ली की की ता, माप्या ने Lucy नू लबबन ली की की ता, सो जवाब है, the parents searched for Lucy, far and wide, और उन्ने सारे पासे, उन्ने Lucy नू लबबन लई, सारे पासे गए, उन्नों लबया, हर पासे लबया, shouting her name, वो दा नाम उची उची बोल के, Lucy, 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 इदर गया, इदर गया, जलो बंदा गवाज जान दा, कोई जाना इदरुद रोजन दा ते मापेज दिंग कर देने ना, so shouting her name, उची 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 ओदा नाम पुकार रहा, they try to look for signs of sound or sight of her to guide them, उन्ना ने किसी भी किसम दी, आवाज, या दृश दी, कोई चन मिले, कोई निशानी मिले, कोई हिंट मिले, कोई इशारा मिले, उन्नो Okay, question number seven, Lucy's parents followed her marks, Lucy दे मापेज ने वदे जड़े foot marks से गए, वदे पैर दे निशान से, वदे पाल कीती, वदे पिछे पिछे गए, followed, वदे पाल कीती, वदे पिछे पिछे गए, where did they reach at last, ओड़क नू, अंत नू, at last मने ओड़क, अंत नू, अक्षीर नू, वो किते पुझे वेर डिड़ दे रीच, अंत को डिड़ एगा है, ते रीच जड़ा एगा है, वो की एगा है, फर्स्ट फॉर्म हैगी है, वदे जवाब दोंगे, ते रीच दा रीच बन जाएगा, ते जवाब हैगा, following her foot marks, following her foot marks, वदे पैरा दे निशाना दी पाल कर दे, कर दे, वदे प पुल सिवा, वदे जो प्लैंक सी, वदे चोड़ा फटा सी, वदे गब्बे पहुंच गए, वदे सेंटर पहुंच गए, वदे मद विच पहुंच गए, ठीके? Question number 8, what do you think could have happened to Lucy? Lucy, तो अनुकी लगदा है कि Lucy नो की होया होएगा, could have happened, की होया होएगा, So, क्योंकि बच्चे इदरों पता लाग जान दा है, क्योंकि वदे वो सिगे, वदे मार्क, वदे निशान सिगे, वो पुल दे गब्बे पहुंचे सिगे, वो तो अनुक्छ निशान नी सिगे, So, ऐसी अन्दाजा लगाने है दरों, Lucy could have slipped, वो साधा Lucy तिल्ग गई होए and fallen, अते डिग गई होए off the bridge, आफ मने वो तो सवन टुट गया, ब्रिज तो गर गई, ब्रिज तो डिग गई थल्ले, So, Lucy could have slipped and fallen off the bridge, वो साधा Lucy तिल्ग के पुल तो थल्ले डिग गई होए, ठीके, ओगे चलिए, फिकेंदे, section 3, work with your partner and make a list of all the rhyming words in the poem, अपने पार्टनर नाल, अपना एक साथी लगो, class विच्छों, ते जिनने भी शबद, तुक बंदी राले आये ने पोयम देविच, वो सारम लिखो, सोबच यह ते बड़ा सोख है, इस ही वोने पोयम सारी पड़ी जाएगी, तो मैं बढ़ा देता है तो ग्रे डे, wild child, तुक बंदी राले, wild, wild, wild child, new, grew, more, door, grey, play, तो इते ग्रे डे यह गा है, इते ग्रे प्ले, green, scene, night, light, अगे देखे, go, snow, do, to, afternoon, noon, band, hand, row, snow, stroke, smoke, time, climb, फिर आगया, down, town, night, sight, wide, guide, stood, would, cried, cried, spied, meet, feet, edge, hedge, यह अखरी आगे सदा, small, wall, cross, lost, same, came, bank, plank, one, none, along, song, सो प्यारे विद्यार्थियो, ऐसी ट्वाड़ा, poem for Lucy Gray, जो poem है, वदा comprehension, section, ते वोड़े तिन पार्ट सी, तिनों सी पूरे कर लेने, सो सारे नों तुसी copy down कर लेना है, यह नों revise कर लेना है, ते यह नों अपने अभी अभ्यास से दा जुरूर करना है, अगले वीडियो इस ट्वाड़ा, असी अगला लेस्सन जड़ा है, वो शुरू करांगे, वो लेक्या मगे, ते तुसे इसी तरह मैनत देनार, अनुशासन देनार, दिरंतरता देनार, अपनी पड़ाही कर देरो, परमातमत अनुँ चर्दिया कला बख्षे, अगले वीडियो तक ले, गुड़ बाई, वड़ा सारे अंदा, बहुत बहुत अनुवाद, रबराखा, थेंक्यू वेरी म कर दो बहुत।